Hello everyone, welcome back to this YouTube channel. So students, Sunday को ऑलरेडी हमारा Mock Test 2 हो चुका है एंड I hope कि मैक्सिमम सारे स्टूडेंट्स ने इस पर्टिकुलर Mock Test को आ, देखा जाए तो ज्वाइन किया होगा एंड उनका रिजल्ट भी मिल गया होगा, राइट? सो स्टूडेंट्स, आज मैं देने वाला हूं Video Solution of yes students differentiation का। सो ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे और हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा Video Solution. सो ये रहा आपका स्क्रीन, आपको दिखाई दे रहा होगा जो हमारा चैप्टर है, जो हमारा टॉपिक है, that is what differentiation. Okay, so इस डिफरेंशिएशन में हमारा जो पहला क्वेश्चन है, यस गाइस, तो आप लोग सब लोग ध्यान से देखो पहला क्वेश्चन क्या दिया है। If cos inverse of x plus 1 divide by x minus 1 plus cosec inverse of x minus 1 divide by x plus 1, then find the dy by dx। अब कई लोग इसमें क्या करते हैं कि डायरेक्टली cos inverse का डेरिवेटिव निकालते हैं, cosec inverse का डेरिवेटिव निकालते हैं और बोलते हैं कि सर काम खत्म। अरे भाई दिमाग लगाओ, इसको ओरली करना है। कैसे? देखो सब लोग, ये जो आपका cosec inverse है इसको कन्वर्ट कर दो sin inverse में। किसमें बना दो बच्चों? sin inverse में। तो जैसे आप sin inverse करोगे बोलो क्या हो जाएगा, x minus one divide by x plus one, ये बदल करके x plus one divide by x minus one हो जाएगा। अब आपको पता है, यहां देखो सब लोग, cos inverse of x plus 1 x minus 1 x plus 1 x minus 1, दोनों का वैल्यू सेम है। अगर दोनों की वैल्यू सेम है तो आपने सीखा था, याद है, cos inverse of x plus sin inverse of x की वैल्यू क्या होती है, पाई बाई टू। मतलब इनकी वैल्यू सेम होती है तो वैल्यू क्या आती है, pi by two. Yes, same तो है स्टूडेंट्स यहाँ पे, है कि नहीं? देखो सब लोग यहाँ पे सेम है। अगर सेम है इसका मतलब इसकी वैल्यू क्या आएगी, पाई बाई टू। तो डायरेक्टली डेरिवेटिव निकालने की जरूरत है नहीं, तो इसकी वैल्यू मिल गई पाई बाई टू और pi by two is a constant, constant का डेरिवेटिव जीरो। चेक करो इसका क्या आंसर है। Yes, D is the correct answer. Okay students, perfect. And guys एक चीज और याद रखना, जो थोड़े से लेंथी क्वेश्चन होंगे मैं उसको आपको हिंट दूंगा, आप सॉल्व करो बैठ के, देखो किसका क्या आंसर आता है, ठीक है। Okay, so first question solve हो गया हमारा। अब आते हैं सेकेंड क्वेश्चन की तरफ। चलो सेकेंड क्वेश्चन क्या है वो समझते हैं। तो यहां पे क्या दिया सेकेंड क्वेश्चन में, let y is equal to t raised to 12 plus 3 and x equal to t raised to 10 plus 7.5, then d2y by dx square is equal to what? Perfect. चलो इसकी वैल्यू निकालते हैं हम लोग। तो d2y by dx square निकालना है तो पहले क्या निकालना पड़ेगा, dy by dx। अब dy by dx की वैल्यू कैसे आएगी? यस, y का निकालो डेरिवेटिव और x का निकालो डेरिवेटिव। तो y यहां पे क्या है, t raised to 12 plus 3, अरे 3 कांस्टेंट है, 0, t raised to 12 का derivative, yes, so 12 t raised to 12 मतलब 12 into t raised to 11, और t raised to 10 का derivative 10 into t raised to एक कम n, क्योंकि x s to n का डेरिवेटिव होता है बच्चों n into x raise to n minus one. So two six two five बचेगा स्क्वायर, तो सिक्स अपॉन फाइव टी का स्क्वायर। अब निकालते हैं अगेन डिफरेंट डेरिवेटिव, मतलब d two y by d x square, तो six by five as it is, t square का डेरिवेटिव टू टी, बाद में टी का फिर से निकालेंगे डेरिवेटिव क्या आएगा d t upon d x. But मेरे पास d t upon d x नहीं है, मेरे पास क्या है बच्चों dx upon dt है। सो dx upon dt है, उस चीज को ध्यान में रखते हुए इसको डिनोमिनेटर में भेज देते हैं। ओके, तो बोलो क्या हो जाएगा dx upon dt। अब सभी को पता है कि dx upon dt की वैल्यू क्या है, जल्दी बोलो क्या है बच्चों फटाफट। यस, सही सोच रहे हो आप लोग। यहां पे हमने six upon five into two t copy किया और ये dx upon dt क्या है, ten times of t raise to nine, वही आया था ना। यस, सो क्या हो जाएगा यहाँ पे टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, फिर एक टी एक टी गया, क्या बचेगा एट। तो ऊपर सिक्स है नीचे फाइव है, फाइव और नीचे आएगा तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो ऊपर बचा सिक्स और नीचे फाइव फाइव जा twenty five t raise to eight, तो six upon twenty five t raise to eight. देखते कहां पे है answer, six upon twenty five. Yes, C is the correct answer. देखते ये आंसर मिल रहा है क्या, अगले पेज पे मालूम पड़ेगा स्टूडेंट्स। ये रहा अगला page, yes C is the correct answer, right. तो वो आपका सी था ना, चेक करो एक बार सब लोग। यस, हाँ सी था, तो हमारा सी बोलो क्या हो गया बच्चों, करेक्ट आंसर। I hope कि सबको क्लियर हो गया होगा। नाइस, तो C is the correct answer. अगला क्वेश्चन, ये तो ओरली करना है, ये नहीं बताऊंगा मैं आपको, ओरली करना है। सो डेरिवेटिव ऑफ,
नेक्स्ट क्वेश्चन की है ना, स्टॉप करते हैं यहाँ पे।
हाँ हाँ, सो स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन इतना आसान है, जरा देखो कैसे, क्योंकि मैं क्यों बोला आपको नहीं बताने वाला हूं गाइस, क्योंकि इस क्वेश्चन के अंदर देखो सब लोग दिया है derivative of tan x raise to four, ये directly x raise to n का डेरिवेटिव है और आप सभी को पता है कि x रेज टू एन का डेरिवेटिव होता है n into x raise to n minus one. यहाँ पे एन कौन है फोर, एक्स कौन है ten x, so four into tan cube x, four into tan cube x, बाद में टेन एक्स का निकालेंगे फिर से डेरिवेटिव, तो क्या आएगा sec square x. So four tan cube x sec square x, यहां पे नहीं है, यहां पे four tan cube x sec square नहीं है। Yes, so guys A is the correct answer, right answer भी हमारा ए ही है। देख लो सब लोग, देखा आपने, इसलिए मैंने आपको बोला था इसको मैं बताने वाला नहीं हूं क्योंकि ओरली सॉल्व कर सकते हैं। चलो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इसकी तरफ। यस, सो गाइस ये जो हमारा क्वेश्चन है, ध्यान से देखो सब लोग। अब ये क्वेश्चन फोर्थ है, ये अगर आपने ध्यान से समझा होगा, ये शॉर्टकट है। कैसे, अगर आपने सीखा होगा बोलो क्या, एफ ऑफ एक्स, मतलब अगर आपको दिया है y is equal to f of x raise to f of x raise to f of x dot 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 infinity.
तो ऐसे क्वेश्चंस का जो dy by D x होता है क्या होता है बच्चों, वाई स्क्वायर। बोलो क्या होता है, y square. So y square into f dash x divide by f of x into one minus, जल्दी बोलो फटाफट, y into log of f of x। देखा आपने, यस। तो ये वाला फॉर्मूला आपको अप्लाई करना है और ऑटोमेटिकली आपको आंसर आ जाएगा, राइट। सो फटाफट इसको सॉल्व करो, आपका आंसर आएगा। इसी तरीके से करना है और इसका करेक्ट आंसर बोलो क्या है बच्चों, y square into log y, right, y square into log y, clear? Yes. तो ये शॉर्टकट आपको यूज करना है, इसको बताने वाला नहीं हूं। चलो जल्दी जल्दी आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। अब ये जो क्वेश्चन नंबर फाइव है, देखो y is equal to e raise to x upon one plus x. इस क्वेश्चन को देखने के बाद क्या सवाल उठता है, ध्यान दो। मुझे निकालना है dy by dx। सो ये e raise to x की तरह है और e raise to x का अगर आप निकालोगे डेरिवेटिव तो सबको पता है कि e raise to x का e raise to x ही होगा, है कि नहीं? बड़ी x है क्या? नहीं, तो निकालना पड़ेगा इसका फिर से डेरिवेटिव। तो ये u upon v rule है ना, तो रूल के हिसाब से क्या हो जाएगा, v का स्क्वायर मतलब होल स्क्वायर, फिर बाद में यही वन प्लस एक्स, बाद में x का डेरिवेटिव वन, फिर माइनस बोलो क्या हो जाएगा x and one plus x का हो जाएगा one. So x x cancel, मतलब क्या मुझे मिला e raise to x plus one upon x into one upon one plus x square. Simplify करेंगे तो e raise to x upon one plus x whole divide by, अच्छा इसका स्क्वायर करना भूल गया, हाँ होल स्क्वायर है, सो वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर। चेक करो ऐसा आंसर कहां पे है, जल्दी देखो सब लोग। ऐसा आंसर अगर हम देखेंगे तो मुझे तो सी लग रहा है, देखो सी मैच हो रहा है क्या, क्या बात है, correct answer is C. Yes, देखा तो आप समझ सकते हो कि कितना आसान तरीके से कितना फटाफट क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं, राइट। I hope कि कई सारे बच्चों का सी आंसर आया होगा इसके अंदर। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स करते हैं। अच्छा क्वेश्चन है गाइस, अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान दो। ये जो आपको दिया है, क्या दिया है बोलो, एफ डैश एक्स कितना दिया है बोलो मुझे, two minus five upon x is to four. और मुझे क्या दिया है, f of one equal to fourteen upon three, और मुझे बोला है find the f of value f of minus one. मुझे एफ ऑफ माइनस वन निकालना है, देखते क्या होता है। ये क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, दिमाग लगाएंगे कैसे, देखो सब लोग। अगर आपको एफ डैश एक्स दिया है और आपको ये एफ ऑफ एक्स के बारे में, मतलब देखो एफ ऑफ वन बोला मतलब एफ डेरिवेटिव नहीं है, मतलब डेरिवेटिव हटाना है, और डेरिवेटिव हटाने के लिए एक ही बंदा आता है, इंटीग्रेशन। चलो सो इसका निकालो इंटीग्रेशन, तो क्या आएगा एफ ऑफ एक्स, टू का integration two x minus five constant है बच्चों, एक्स एस टू फोर को ऊपर लेके जाओगे तो क्या बन जाएगा x S to minus four. अगर एक्स एस टू एन का इंटीग्रेशन क्या होता है, x S to n plus one divide by n plus one, मतलब minus four plus one minus three divide by minus three. So x raise to minus three divide by minus three. So finally मुझे क्या मिलेगा, two x plus Five upon three times of x raise to three. याद रखना इंटीग्रेशन निकालना है तो प्लस सी भी तो लिखना पड़ता है ना भाई लोग। यस, चलो अब हम क्या करेंगे, x के प्लेस पे ये जो वैल्यू दी इसको यूज करते हैं c की वैल्यू निकालने के लिए। So f of one equal to fourteen upon three है, उस हिसाब से x के प्लेस पे वन पुट करो तो बोलो क्या होगा, two five upon three plus c. इसकी वैल्यू क्या है बच्चों, फोर्टीन अपॉन थ्री। ये हो जाएगा थ्री टू जा six, six plus five eleven, eleven by three यहां पे आया। सो फोर्टीन माइनस इलेवन, डायरेक्टली कर रहा हूं मैं इसको, राइट, फोर्टीन माइनस इलेवन कितना हो जाएगा, three upon three that is equal to one. तो सी की वैल्यू मुझे क्या मिली, वन मिली। सो इन शॉर्ट आपके पास जो एफ ऑफ एक्स था, यहां देखो, यस, आपके पास जो एफ ऑफ एक्स था, बोलो क्या था एफ ऑफ एक्स का, यस यहां पे देखो सबको दिया है ना, हाँ, two x plus five upon three times of x cube plus c के प्लेस पे वन। अब मुझे क्या निकालना है, एफ ऑफ माइनस वन, तो यहाँ पे माइनस वन पुट करो, क्या आएगा माइनस टू, यहाँ पे माइनस वन का क्यूब किया तो माइनस वन आएगा, minus one into plus is minus five upon three और प्लस वन। सिंप्लीफाई करते हैं, थ्री टू जा six, minus six minus five minus eleven by three plus one. Again cross multiply, three one जा थ्री, माइनस इलेवन प्लस थ्री, बोलो क्या हो जाएगा minus eight by three. Check करो ऐसा आंसर कहीं दिया गया, डी में तो दिया है लेकिन पता नहीं करेक्ट है कि नहीं। यस गाइस देख लो सब लोग, डी की वैल्यू क्या दी है मुझे, फोर, एंड डी ही तो हमारा करेक्ट आंसर है, right. So correct answer is D. Now move करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सेवन। ये क्वेश्चन थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है, प्लीज गाइस ध्यान से समझना इसको, इसको मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से सिंप्लीफाई करने वाला हूं। क्वेश्चन क्या दिया है, if dy by dx is equal to y plus three and y of zero is equal to, so इसको समझो सब लोग, हाँ, y of zero is equal to मतलब y when x equal to zero की वैल्यू क्या आ रही है, टू आ रही है। तो मुझे क्या निकालना है, y of log two. क्या निकालना है बच्चों, y of log two, मतलब y when x की वैल्यू log टू होगी तो क्या होगी, सेवन होगी कि फाइव होगी कि थर्टीन होगी कि माइनस टू। इसको समझते हैं। तो यहां पे मैं y की, क्योंकि मुझे निकालना है y of log two, so y of log two निकालने के लिए मुझे y का वैल्यू निकालना पड़ेगा। तो देखो कैसे निकालते हैं। So dy by dx is equal to है y plus three. समझ गए, सबने डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व किया है ना, बस वही करना है। चलो integration, right, so y plus three यहां भेजो तो one upon y plus three dy. ये डिफरेंशियल इक्वेशन है, कोई बात नहीं, घबराना नहीं सब लोग, राइट, यस। और आपका dx गया वहां पे, इंटीग्रेशन निकालो, आपको पता है log of y plus three आने वाला है और यहां पे बचेगा आपका वन, मतलब x integration हो जाएगा प्लस सी। ओके, अब हम लोग क्या करेंगे, ये वैल्यू लेते हैं। So y of zero equal to का मतलब क्या होता है, जब x के प्लेस पे जीरो पुट करोगे, मतलब when x equal to zero, तो y की वैल्यू टू आ रही है।
तो यहाँ पे टू पुट किया तो y two plus three that is log five, ठीक है, यहाँ पे जीरो, तो मतलब c की वैल्यू क्या आ गई लॉग फाइव, तो log of y plus three is equal to x plus c, बराबर ना। तो c की वैल्यू क्या पुट कर देंगे लॉग यस फाइव, और यहां पे भेजेंगे लेफ्ट में तो क्या हो जाएगा log of y plus three minus log of five is equal to x। तो सिंप्लीफाई करेंगे तो मुझे क्या वैल्यू मिलेगा, देखो सब लोग फटाफट, ये हो जाएगा log of y plus three divide by five is equal to x। यहाँ पे बेस कोई नहीं है मतलब क्या होगा e, और ये बेस जाएगा यहाँ पे, लॉग हटाएंगे तो y plus three divide by five is equal to e raise to x, बराबर ये e रेज टू x है, वो थोड़ा सा ध्यान देना, right. So this is e raise to x। Now y की वैल्यू क्या हो जाएगी five times of e raise to x minus three. अब ध्यान देना, इसको मैं लिखता हूं y of, ये पूरा x में है ना, तो y of x equal to five times of e raise to x minus three. Clear, perfect. अब <coughs> सॉरी, मुझे क्या निकालना है <coughs> y of log two। So guys y of log two निकालने के लिए x के प्लेस पे log टू पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा y of log टू। अभी ध्यान दो सब लोग, समझने की बात है, e raise to log two, आप सभी ने एक फॉर्मूला सीखा था, याद है ना, a raise to log of x to the base a। अगर ये बेस और ये बेस सेम हो जाएगा तो उसका आंसर सिर्फ आएगा ये वाली, मतलब x। सिमिलरली ये e है, यहाँ पे बेस कुछ नहीं है मतलब e होगा, राइट। अच्छा माइनस थ्री तो है ना, हाँ, तो ये पूरा हट जाएगा, मतलब सिर्फ यहाँ पे क्या बचेगा टू, यहाँ पे फाइव है और यहाँ पे टू, तो फाइव टू जा ten minus three that is equal to seven. Check कर लो सेवन ऐसा आंसर है क्या, थोड़ा सा इसमें सॉल्व करना था बट कोई बात नहीं बच्चों, सेवन आंसर है क्या, सेवन that is a. अब देखते हैं करेक्ट है क्या, वो भी चेक कर लेते हैं। सो, अगले पेज पे मालूम पड़ जाएगा करेक्ट है कि नहीं। यस, सो नेक्स्ट पेज ये रहा हमारे सामने। ओके, फटाफट देख लो सब लोग। Okay perfect. Hmm, so guys ये रहा हमारा अगला, yes guys A. So A is the correct answer. देखा आपने, सो हमारा यहां पे बोलो आंसर क्या है ए। सो सबको दिखाई दे रहा होगा A is the correct answer, that is what first answer. अगला क्वेश्चन देख लो सब लोग यहां पे भाई, अगला क्वेश्चन क्या है, if x is equal to cos t into sin 2t and y is equal to sin t into cos 2t, then at t is equal to pi by 4 the value of dy by dx is equal to, मतलब dy by dx की वैल्यू निकालनी है जब t की वैल्यू होगी pi by 4। तो क्वेश्चन बहुत आसान है, पैरामीट्रिक फॉर्म दिया है, तो फटाफट हम निकाल लेते हैं dy by dx। तो मैं फटाफट मैं करने वाला हूं, आपको समझना पड़ेगा यहां पे कैसे। पहले निकालेंगे इसका डेरिवेटिव, तो यूवी रूल है, फर्स्ट एज इट इज, तो sin t cos 2t, cos 2 का डेरि cos का डेरिवेटिव होता है माइनस, तो माइनस आगे लगाता हूं, sin 2t, बाद में एक्स्ट्रा 2 भी है तो आ जाएगा क्योंकि 2t का डेरिवेटिव 2, फिर plus second as it is, मतलब cos 2t as it is, बाद में आएगा साइन, बच्चों साइन का derivative cos, perfect, whole divide by, बराबर ना, होल डिवाइड बाय। अब डिनोमिनेटर में कौन आएगा, x का डेरिवेटिव, तो यहां पे x कौन है बच्चों, cos t and sin 2t। तो फर्स्ट एज it is, मतलब cos t as it is, sin 2t, sin 2t का derivative cos 2t, but 2 put करना पड़ेगा क्योंकि 2t का डेरिवेटिव क्या आ जाएगा 2। फिर second as it is plus second कौन है यहाँ पे, sin 2t बराबर, उसके बाद आएगा cos, cos का डेरिवेटिव माइनस साइन, तो यहां पे क्या लग जाएगा, माइनस साइन, ठीक है। चलो सो, अब हम लोग t के प्लेस पे क्या पुट करेंगे, पाई बाय फोर, क्योंकि t की वैल्यू क्या दी है मुझे, पाई बाय फोर। t की वैल्यू पाई बाय फोर होने की वजह से फटाफट t के प्लेस पे पाई बाय फोर। तो पहले हम लोग क्या करते हैं, यहां पे t के प्लेस पे पाई बाय फोर पुट किया, सो पाई बाय फोर मतलब 45, तो टू इंटू फोर्टी फाइव क्या हो जाएगा 90। तो बच्चों साइन 90 क्या होता है 1, साइन 90 क्या होता है 1, साइन 45 क्या होता है बोलो one by root two, sine forty five क्या होता है वन बाई रूट टू, तो माइनस टू यहां पे पहले से डिवाइड बाय साइन 45, तो टू हो जाएगा, मतलब into one upon root two बराबर प्लस कॉस 40, देखो टू टी मतलब कॉस 90, अरे कॉस 90 तो होता है जीरो, ये खत्म, मतलब जीरो हो गया ना, हटा दो उसको, लिखो मत, हटाओ इसको, राइट। नीचे कॉस टू टी यहां पर भी है, वो भी हो गया जीरो, खत्म। यहां पे आ जाओ, माइनस कॉपी किया बच्चों, साइन 90 वन, और ये हो जाएगा one by root two, sine forty five one by root two, one by root two one by root two cancel, minus minus cancel, सिर्फ क्या बचा, टू बचा, तो टू है क्या, यस, लेकिन करेक्ट है क्या वो देखना पड़ेगा। B is the correct answer, ऐसा कहां बोला है भाई, क्या बात है, देख लो, B is the correct answer है कि नहीं, परफेक्ट। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं क्या बोला बच्चों, derivative of log of x to the base six with respect to six raise to x. तो इसका निकालना है डेरिवेटिव इसके रिस्पेक्ट में, मतलब ये बंदा होगा न्यूमरेटर में और ये बंदा होगा डिनोमिनेटर में, तो इसका न्यूमरेटर में डेरिवेटिव निकाल दो, इसका डिनोमिनेटर में निकाल दो। चलो कर देते हैं फटाफट। चलो सो, पहले डिनोमिनेटर में कौन है, six raise to x, six raise to x का derivative six raise to x into log six, क्योंकि ये बन जाएगा ए रेस टू एक्स की तरह। और ये जो आपका log of x to the base six है, है कि नहीं, क्या बच्चों आपका log of x to the base six, यहां देखो, so log of x to the base six को आप लिख सकते हो log x divide by log six बराबर, तो ये log सिक्स नीचे भेज दोगे तो क्या हो जाएगा, स्क्वायर ना, हाँ। अब निकालो log x का डेरिवेटिव, तो log x का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा वन अपॉन एक्स, इस x को भी नीचे भेज दो तो क्या हो जाएगा, x नीचे आया तो one upon x into six raise to x into log of six का स्क्वायर। चेक करो ऐसा आंसर कहीं दिया गया बच्चों, जल्दी।
वन अपॉन एक्स, एक्स तो ये तो नहीं है क्योंकि पूरा नहीं आ रहा है, लॉग सिक्स तो यहाँ पे एक्स नहीं है, ये देखो perfect, C x six raise to x log six का whole square. Guys C is the correct answer, ये आपका सिक्स है, ठीक है, C is the correct answer, लेकिन ऐसा आंसर दिया है yes, so guys C is the correct answer. अब हम मूव करेंगे क्वेश्चन नंबर टेन, लेकिन अगले पेज पे। ओके, चलो हम अगले पेज पे आते हैं। तो गाइस ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर टेंथ। बहुत आसान है क्योंकि x की वैल्यू दी है p sin theta, y की वैल्यू दी है q cos theta, और आपको निकालना है dy by dx, मतलब ये पैरामीट्रिक वाला है। सो dy by dx मतलब y वाला बंदा ऊपर, x वाला बंदा नीचे, तो y वाला बंदा ऊपर है मतलब q जाएगा ऊपर, और निकाल दो डेरिवेटिव, cos का डेरिवेटिव माइनस साइन थीटा है कि नहीं, minus sine theta divide by फिर x का डेरिवेटिव। तो बच्चों ध्यान देना, यहां पे x की वैल्यू क्या है, p sin theta, तो p गया नीचे, राइट, और sin का डेरिवेटिव cos, सो बोलो माइनस q upon p और sin upon cos, बोलो क्या हो जाएगा, tan theta. Check करो ऐसा आंसर है क्या, ये तो 10 सेकंड के अंदर हो गया, minus q upon p tan theta A है, और ए हमारा करेक्ट आंसर भी तो है भाई, यस, सो ए हमारा करेक्ट आंसर है। देख लो सब लोग, A is the correct answer. कोई डाउट किसी को नहीं ना? वेरी नाइस। फिर चलो मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ। 12 नहीं भाई 11, पहले 11 करेंगे उसके बाद 12 करेंगे। आंसर मत देखो, सॉल्व करना आना चाहिए। थोड़ा सा ये बहुत जूम होता है। सो क्या दिया बच्चों, f of x log of log of x to the base x, आपको निकालना है f dash x, x equal to e पे। चलो निकालते हैं। सो, मुझे क्या दिया है, y is equal to log of log x to the base x। तो पहले चेंज ऑफ बेस का फॉर्मूला अप्लाई कर दो, क्या ऊपर आएगा, log of log x whole divide by log x, ठीक है। अब चलो हम लोग निकालते हैं डेरिवेटिव। तो थोड़ा सा मैं इसको शॉर्टकट वे से करूंगा, आपको भी शॉर्टकट वे से करना है। तो v का स्क्वायर मतलब कौन, log x का स्क्वायर, बराबर। उसके बाद इसी log x को लिख दो ऊपर। अब जरा ध्यान देना, अब आपको निकालना है इसका डेरिवेटिव। तो log of log x का derivative one upon log x, but वो x है नहीं, तो log x का निकालेंगे फिर से डेरिवेटिव, तो one upon x minus, yes. अब आप log of log x copy करो और log x का लिख करो वन अपॉन x, ठीक है। चलो अच्छा, log x log x तो कैंसिल हो जाएगा, मतलब यहाँ पे सब क्या बचेगा, one upon x minus log of log of x into one upon x whole divide by log x का होल स्क्वायर। चलो वैल्यू पुट करते हैं। हमें x के प्लेस में क्या पुट करना है, e।
तो यहाँ पे पुट किया तो क्या हो जाएगा वन अपॉन ई माइनस, यहाँ पे पुट किया तो क्या हो जाएगा बच्चों लॉग ई, और लॉग ई की वैल्यू क्या होती है वन, ये हो जाएगा वन, और लॉग वन हो गया, और लॉग ऑफ वन क्या होता है जीरो, तो ये जीरो हो गया पूरा, और जीरो इंटू एनीथिंग मतलब जीरो, पूरा हो गया जीरो। परफेक्ट। नीचे ये बच्चों लॉग वन मतलब एक्स के प्लेस पे क्या पुट करेंगे ई, तो हो जाएगा लॉग ई, और लॉग ई की वैल्यू क्या होती है वन, तो ये आएगा वन, वन का स्क्वायर is one. तो फाइनली मुझे आंसर क्या मिला वन अपॉन ई। परफेक्ट। देखो वन अपॉन ई आंसर में क्या बी तो है, बी तो है और वो करेक्ट भी है। देखो सब लोग है कि नहीं, सो बी है बट वो करेक्ट भी है। Yes, so B is the correct answer. ठीक है बच्चों, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की तरफ। ये जो ट्वेल्थ है, ऐसा ऑलरेडी आपको dinesh sir ने शॉर्टकट दिया होगा। क्या बच्चों, y is equal to square root of sin x plus square root of sin x plus square root of sin x plus infinity. Sir ने क्या सिखाया होगा आपको, ध्यान दो कि अगर आपका y होता है square root of f of x plus square root of f of x plus square root of f of x plus dot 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 infinity, बराबर, अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो उसका डेरिवेटिव क्या होता है बच्चों, ध्यान से सुनो, राइट। सो डेरिवेटिव क्या हो जाएगा बोलो, एफ ऑफ एक्स का डेरिवेटिव मतलब एफ डैश एक्स लिख दो, divide by two y minus one. बहुत आसान है, है कि नहीं, बहुत आसान है। सो यहां पे एफ ऑफ एक्स मतलब कौन बार बार रिपीट हो रहा है बच्चों, यहां पे आपका साइन एक्स बार बार रिपीट हो रहा है, मतलब यहां पे एफ ऑफ एक्स का रोल कौन प्ले कर रहा है, साइन एक्स। सो रूल के हिसाब से जो फॉर्मूला है, फॉर्मूला बोलो क्या है आपका, f dash x upon two y minus one. तो बोलो क्या हो जाएगा, साइन का डेरिवेटिव कॉस और टू वाई माइनस वन तो यही रहने वाला है, मतलब cos x upon two y minus one ये मेरा आंसर है। और ऐसा आंसर ए में तो दिया है cos x upon two y minus one, देखो सब लोग बराबर, लेकिन बाकी में नहीं दिया है। लेकिन ए करेक्ट है कि नहीं वो मालूम पड़ेगा अगले पेज पे। सो जब अगले पेज पे आएंगे, yes A is the correct answer, perfect. चलो बच्चों क्वेश्चन नंबर थर्टीन। सो थर्टीन क्या दिया यहां पे, if y is equal to tan inverse of x then f dash x plus f double dash x is equal to zero when x is equal to what। मतलब ये ये इक्वल टू क्या है बोलो, जीरो है, तो बताओ उसके लिए x की वैल्यू क्या होगी। तो सुनो मेरी बात, यहां पे इसने क्या बोला है कि f dash x plus f double dash x की वैल्यू क्या है बच्चों, जीरो। चलो करते हैं। सो एफ डैश एक्स मतलब एफ ऑफ एक्स यहां पे कौन है बच्चों आपका tan इनवर्स एक्स, उसका derivative one upon one plus x square, फिर इसी का दूसरी बार डेरिवेटिव, तो ये वन अपॉन एक्स की तरह हो गया ना, जब इसका निकालेंगे दूसरी बार डेरिवेटिव तो क्या आएगा, वन अपॉन एक्स का derivative minus one upon x square.
बट ये x नहीं है तो फिर से निकालेंगे डेरिवेटिव। तो वन प्लस एक्स स्क्वायर का derivative two x which is equal to zero. Perfect. चलो यहाँ पे वन प्लस एक्स स्क्वायर का है और यहाँ पे वन प्लस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, तो ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देता हूं मैं वन प्लस एक्स स्क्वायर से। डिनोमिनेटर सेम करने के लिए या तो आप एलसीएम भी ले सकते हो बच्चों, माइनस प्लस माइनस हो जाएगा माइनस आपका, है कि नहीं? Yes. So minus two x upon one plus x square का whole square is equal to zero. So दोनों का डिनोमिनेटर सेम होने की वजह से ऊपर मुझे क्या मिलेगा, one plus x square minus two x, और जो डिनोमिनेटर की वैल्यू है वो जाएगी जीरो के पास, तो जीरो टू एनीथिंग जीरो, मतलब इन शॉर्ट मुझे क्या मिल रहा है, one plus x square minus two x equal to zero. अब ये हो गया आपका x square minus two x plus one equal zero, quadratic. Find the factor of one so that their addition is minus two. One one जा वन, मतलब माइनस वन माइनस वन, तो x minus one x minus one, तो दोनों केस में हमारे पास x की वैल्यू क्या आएगी, प्लस वन। ऐसी वैल्यू दी है क्या, देखते हैं ऑप्शन में, a is zero b is one, अरे दिया है, दिया है, तो करेक्ट भी है क्या बी? यस, बी करेक्ट भी है। क्लियर। चलो अगला क्वेश्चन ये रहा आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे, फोर्टींथ वाला क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, समझते हैं। कई सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज होंगे, सर करे कैसे। The solution of the differential equation, ये डिफरेंशियल इक्वेशन का है, बट घबराओ नहीं बच्चों, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो कैसे करना है। देखो इस क्वेश्चन को अगर आप मैं ध्यान से बताऊंगा ना तो ये आपका लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन की तरह है, जिसमें हमने निकाला था integrating factor, right. So already आपको पता है कि लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन तो ये आपका ओमिट हो चुका है, नहीं आएगा क्योंकि ये आपका रिड्यूस सिलेबस है, तो उसके बारे में आपको सीखने की जरूरत नहीं है। फिर भी जिनको पता है, ये x log x को एक बार इसके नीचे रखोगे, एक बार इसके नीचे रखोगे, तो क्या हो जाएगा आपका, आपको निकलेगा इंटीग्रेटिंग फैक्टर। कैसे निकलेगा, e raise to integration of p से, मतलब वहां पे जो हमारा सोल्यूशन आएगा y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर आता है, बराबर। उस केस में आपका ये जो y log x है, यही मेरा करेक्ट आंसर, आप चेक भी कर सकते हो, c correct answer है, क्योंकि मुझे पता है इसलिए मैं डायरेक्टली बोल रहा हूं, क्योंकि हर जगह y दिया है बट इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर नहीं दिया है, क्योंकि रूल के हिसाब से क्या होता है solution, y into integrating factor. So हर जगह y दिया है बच्चों, लेकिन इंटीग्रेटिंग फैक्टर नहीं दिया है। अब मुझे नहीं पता इंटीग्रेटिंग फैक्टर की वैल्यू क्या है, लेकिन इतना पता है कि y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर होता है, उस हिसाब से C is the correct answer. और देखो C हमारा करेक्ट है भी, समझा ना आप लोग? यस। सो ये आपको रिड्यूस सिलेबस में है तो घबराने की जरूरत नहीं है, फिर भी मैंने बता दिया। आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, right. So question number 15। So ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 15। बच्चों ध्यान से देखो, राइट, जस्ट एक मिनट, यस 15, हाँ तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 15 है। सब लोग देखो फटाफट सॉल्व करते हैं इसको हम लोग, कैसे करेंगे ध्यान दो। सो, क्या बोला है, d by d x of x is to sine x. बच्चों ये आपका, आपको पता ही क्वेश्चन कैसा है, ये फंक्शन इज टू फंक्शन है। सो रूल के हिसाब से क्या करना पड़ेगा, आपको लेना पड़ेगा डेरिवेटिव, ठीक है, यस। कैसे समझो, समझते हैं।
तो x raise to sine x है ना, राइट, ये y हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा अगर आप log लोगे तो log y is equal to sine x into log x, ठीक है, बस इतना याद रखो। अब आपको लिखना है dy by dx, देखो जो बता रहा हूं वैसे करो, dy by dx, उसके बाद यही कॉपी कर दो x raise to sine x बराबर, उसके बाद इसका निकालो derivative, first as it is sine x, बाद में log x का derivative one upon x plus log x as it is, बाद में साइन का डेरिवेटिव cos। अब देखो इसका आंसर कहां पे है, so sine x, sorry x raise to sine x, फिर sine x upon x plus log x into cos x, ये तीनों में x raise to sine x है, बट जो हमें आंसर चाहिए राइट ना, साइन एक्स अपॉन एक्स यहां पर है, फिर log cos plus में है तो प्लस यहीं पे है। तो guys D is the correct answer, एक बार वेरीफाई कर लेते हैं, yes, so D is the correct answer, perfect. चलो फिर अगले क्वेश्चन की तरफ मूव कर लेते हैं भाई। देखो ये क्वेश्चन आसान है, आपको लग रहा होगा डिफिकल्ट, बहुत आसान है। कैसे? आपको cos nx दिया है, है कि नहीं, और बोला है d two y by d x square plus n square y निकालो। इसकी वैल्यू देखते हैं क्या है, मोस्ट प्रॉब्ली इसकी वैल्यू जीरो होगी क्योंकि मुझे ऐसा फील हो रहा है, बट सॉल्व कर दिखाता हूं। So guys y is equal to cos n x है, तो दो बार निकालना है डेरिवेटिव, क्योंकि यहां पे d two y by d x square पूछा है, तो पहले एक बार तो निकाल लो। तो dy by d x, बोलो cos का derivative minus sine n x, बाद में एन एक्स का डेरिवेटिव आएगा n, तो n आगे लिख दिया। Again differentiate d two y by d x square minus n copy किया, बोलो साइन का डेरिवेटिव cos nx है कि नहीं, बाद में nx का फिर से निकालेंगे तो अगेन n आएगा, तो n into N क्या हो जाएगा n square. और आपको सबको पता है कि d two y by d x square minus n square, cos n x किसकी वैल्यू है y की, तो हमने पुट कर दिया y, इधर भेज दो। So d two y by d x square plus n square y is equal to zero. देखा आपने, क्योंकि मैंने ओनली सॉल्व कर दिया भाई वैसा आने वाला है। So d two y by d x square plus n square y equal to zero. तो guys C is the correct answer, आपका आंसर भी वही है, C is the correct answer, ठीक है, yes. So guys the correct answer is C. Question number 17 आने वाला है अगले पेज पे, राइट। सो अगले पेज पे चलते हैं फटाफट हम लोग। यस, सो ये पेज नंबर 8 आपका है। देखो ये आसान क्वेश्चन है गाइस, बहुत आसान है। देखो फटाफट, if y is equal to a into e raised to cos inverse of x then corresponding to the differential equation, मतलब मुझे क्या निकालना है dy by dx। समझो यहां पे मुझे दिया है y is equal to a into e raised to cos inverse of x, बराबर दिया है मुझे। अब मुझे इसका निकालना है डेरिवेटिव, तो देखो कैसे, एक दो लाइन में आंसर आएगा, देखो सब लोग। सो ए तो कांस्टेंट है, है कि नहीं, ई रेस टू एक्स, बच्चों ई रेस टू एक्स का derivative e raise to x ही होता है, बट ये एक्स नहीं है तो इसका निकालेंगे फिर से डेरिवेटिव। तो कॉस इनवर्स एक्स का derivative minus one upon root of one minus x square, देखा आपने, राइट। सो क्या हो जाएगा आपका d y by d x, हमें a into e raise to x में कहीं पे भी आंसर नहीं दिया है। सो बच्चों आपको पता है a, a into e raise to cos inverse x की वैल्यू क्या है, वाई, और यहाँ पे माइनस है तो minus y divide by root of one minus x square. अब देखो ये आंसर कहाँ है, minus y divide by root of one minus x square आपका ए के अंदर है, बट ए करेक्ट है क्या? Yes, A is the correct answer, क्योंकि राइट आंसर क्या है बच्चों आपका ए। चलो अगला क्वेश्चन। सो ये क्वेश्चन भी आपका बहुत आसान है, करना क्या है इसमें मैं हिंट दे रहा हूं, ध्यान देना। ये जो आपको sine square divide by one plus cot x है, तो पहली बात तो कॉट एक्स को लिख दो कॉस अपॉन साइन, फिर डिनोमिनेटर में क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो क्या मिलेगा मुझे, sine x plus cos x divide by sine ऊपर जाएगा तो हो जाएगा साइन क्यूब एक्स, और यहां पे tan x है इसको लिख दो साइन अपॉन कॉस, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो डिनोमिनेटर में आएगा sine plus cos whole divide by cos, और ये कॉस जाएगा ऊपर तो क्या बन जाएगा कॉस क्यूब एक्स। सो दोनों के डिनोमिनेटर में sine plus cos sine plus cos है, एक जगह आ रहा है साइन क्यूब एक्स और एक जगह आ रहा है कॉस क्यूब एक्स, तो बोलो क्या फॉर्मूला बन जाएगा, sine cube x plus cos cube x whole divide by sine x plus cos x. ऊपर का फॉर्मूला अप्लाई करो a cube plus b cube का, एंड उसके बाद सिंप्लीफाई करो, डेरिवेटिव निकालो, राइट। डेरिवेटिव निकालना जरूरी है बच्चों, बिना डेरिवेटिव निकाले काम नहीं होने वाला है, ध्यान दो सब लोग। सो डेरिवेटिव निकालो, डेरिवेटिव निकालने के बाद जो भी आंसर आएगा that is your final answer. लेकिन आसान है, घबराओ मत, आसान है, राइट। चलो मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, राइट। चलो, क्योंकि इसका आंसर बता रहा हूं मैं क्या आएगा, बता रहा हूं मैं डायरेक्टली बता रहा हूं क्या आने वाला है इसका आंसर। जब आप सिंप्लीफाई करोगे तो डिनोमिनेटर बंदा कैंसिल होगा, आएगा one minus sine two x upon two. ये मुझे सिंप्लीफाई करने के बाद मिला। जब डेरिवेटिव निकालोगे तो वन का derivative zero minus one by two side में, वो जो साइन टू एक्स का डेरिवेटिव कॉस टू एक्स, सही ना, कॉस टू एक्स, बाद में टू एक्स का फिर से निकालेंगे तो आ जाएगा टू, टू टू कैंसिल। अब एक्स के प्लेस में क्या पुट करेंगे, पाई बाई फोर, तो two times of pi by four मतलब नाइनटी, और कॉस नाइनटी क्या होता है, जीरो, ये पूरा हो जाएगा जीरो। समझ गए? यस। बस इसमें a cube plus b cube का फॉर्मूला अच्छे से अप्लाई करना, sine x plus cos x ऊपर नीचे कैंसिल हो जाएगा। चलो तो जीरो आंसर सही है, C is the correct answer. Yes बच्चों। सो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन के पास। अरे भाई ये भी तो शॉर्टकट है, अभी तो सिखाया था मैंने ये शॉर्टकट, क्या था बोलो फटाफट फिर रहा हूं मैं।
So y is equal to f of x raise to f of x raise to f of x raise to infinity होगा। सो बोलो क्या हो जाएगा, dy by dx y square into f dash x divide by f of x into one minus y into log of f of x। समझ गए, ये हमारा फॉर्मूला है। अब मुझे dy by dx निकालना है, तो बच्चे यहाँ पे f of x के प्लेस पे कौन है, cos x। So y square copy किया, cos का डेरिवेटिव माइनस साइन x है कि नहीं, divide by f of x यहाँ पे कौन है, cos x है, वन माइनस y कॉपी किया, log ऑफ cos x। ठीक है, देखो बहुत आसान, शॉर्टकट पता है तो बहुत आसान लगेगा। बोलो साइन अपॉन cos क्या हो जाएगा, tan x। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, y स्क्वायर कॉपी किया, f डैश x, तो f ऑफ x कौन है आपका, cos x है, तो cos का डेरिवेटिव माइनस, तो यहां पे क्या हो जाएगा माइनस साइन x, फिर divide by f of x मतलब cos x, one minus y into log of f of x, f of x कौन है, cos x, right. So sine upon cos tan x मतलब minus y square tan x, देखते कहां पे है, minus y square tan x यहां पर है, यहां पर भी है, चलो सी और डी तो नहीं है। फिर डिनोमिनेटर क्या बच्चों, one minus y log of cos x, one minus y log of cos x, ये वन प्लस है मतलब बी नहीं है। So A is the correct answer. देखो इतना बड़ा क्वेश्चन इतना आसान तरीके से आपने कर लिया, देखो आंसर भी सही है, परफेक्ट। चलो आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। अरे भाई ये तो आपका कंपोजिट फंक्शन दिखाई दे रहा है। सब लोग देखो क्वेश्चन, क्या क्वेश्चन दिया यहां पे, सब लोगों को दिखाई दे ही रहा होगा। If f of x is equal to x is to four, g of x equal to six x minus two, then find g of f of x। देखो सब लोग, मुझे निकालना है g of f of x, तो बताओ f ऑफ x की वैल्यू पहले जो ब्रैकेट के अंदर है पहले उसकी वैल्यू पुट करो। तो बच्चों यहां पे f ऑफ x कौन है, x is to four put कर दिया। अब g के पास जाओ, तो g क्या बोलता है, g of something, g of something, तो इस x को मैं समथिंग से बोलूंगा, तो g ऑफ समथिंग बोलो क्या हो जाएगा, six times of something minus two, six times of something minus two, तो समथिंग यहां पे कौन है, x is to four, तो आएगा x is to four, तो six times of x is to four minus two ये आपका आंसर होगा। देखो आंसर कहां पे है, डी, दिख रहा है आपको, और डी ही हमारा करेक्ट आंसर है। So this is question number twenty. अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। देखो ये भी आसान है, आपको दिया है x square plus y square minus two a x y equal to zero, then find the value of d y by d x. तो क्या करेंगे हम लोग भाई, सॉल्व करेंगे x square plus y square minus two a x y is equal to zero. चलो जल्दी जल्दी करते हैं फटाफट। तो बोलो इसके डेरिवेटिव टू एक्स, इसका two y into d y by d x, क्यों d y by d x निकालना है, माइनस टू ए कॉन्स्टेंट है, एक्स वाई का derivative first as it is, derivative of second plus second as it is, x का डेरिवेटिव वन that is zero. चलो देखो हर जगह टू टू है तो टू टू कैंसिल कर दो, कोई जरूरत नहीं है। तो x plus y dy by d x, ये माइनस ए अंदर भेज दो तो minus a x d y by d x, फिर ए गया वाई के पास तो minus a y equal to zero. अब बच्चों मुझे dy by d x निकालना है, इसको यहीं पे रखते हैं, बाकी सब वहां भेजते हैं, तो वहां पे क्या हो जाएगा plus a y minus x, right. और यहां से dy by d x common ले लो, क्या बचेगा y माइनस ए एक्स, उधर भेजो तो डिनोमिनेटर में जाएगा y माइनस ए एक्स। देखो सब लोग इसका आंसर कहां पे है, सो ए वाई माइनस एक्स। बच्चों ध्यान से सुनो सब लोग, ए वाई माइनस एक्स और y minus a x, a y minus x y minus a x, दिखाई दे सबको। ये जो आपका ऑप्शन ए है, दिखाई दे सब लोग, ये जो आपका ऑप्शन है ए करेक्ट लग रहा है मुझे, लेकिन वो करेक्ट कब होगा, जब हमें आंसर मालूम पड़ेगा। तो आते हैं हमारे आंसर की तरफ, राइट गाइस। सो देखते हैं आंसर कहां पे है, उसका क्या है। सो जो आंसर है ये रहा आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे। Yes guys, A is the correct answer. देखा आपने, और हमारा आंसर भी ए ही था। I hope कि आपको सारा का सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा होगा। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो सो अगला क्वेश्चन तो बहुत आसान है, लेकिन सॉल्व करना पड़ेगा। आपको दिया है बच्चों x equal to e raise to theta, bracket में sine theta minus cos theta, y की वैल्यू दिया e raise to theta, bracket में sine theta plus cos theta, then dy by dx at theta is equal to pi by four क्या होगा। तो ये भी पैरामीट्रिक है और आपको dy by dx निकालना है। चलो निकालो भाई, और क्या, कोई ऑप्शन तो है नहीं। सो, y का निकालते हैं डेरिवेटिव, तो बच्चों ये u होगा v होगा। So uv rule first as it is, एक साथ करूंगा। चलो डेरिवेटिव निकालो साइन का, कॉस होता है, कॉस का निकालो माइनस साइन होता है, फिर plus second as it is, मतलब sine plus cos as it is, okay yes, into e raise to theta का derivative e raise to theta होता है। फिर x को पकड़ो बच्चों, e raise to theta sine minus cos, तो again first as it is, sine minus cos का डेरिवेटिव साइन का derivative cos theta minus cos का हो जाएगा माइनस साइन, तो हो जाएगा प्लस साइन थीटा। फिर साइन माइनस कॉस कॉपी करो और बाद में ई रेस टू थीटा का ई रेस टू थीटा, देखो ऊपर भी e raise to theta common होगा, नीचे भी e raise to theta common होगा। सो भाई ई रेस टू थीटा क्या हो जाएगा, कैंसल। डायरेक्टली करेंगे हम लोग, चलो सोचो मत, कैंसल। अब जब इसको सिंप्लीफाई करोगे, साइन से साइन गया, नीचे प्लस कॉस माइनस कॉस भी गया, तो ऊपर क्या बचेगा cos theta cos theta two cos theta, नीचे बचेगा sine sine two sine two two cancel, cos upon sine is cot theta. Theta के प्लेस पे पुट करना है पाई बाई फोर, बोला है ना, तो कॉट 45 क्या होता है वन, कॉट 45 क्या होता है वन, सो वन है क्या है, लेकिन आंसर करेक्ट है क्या वो देख लेते हैं। So right answer one, yes, so one is the correct answer.
अब ये क्वेश्चन भी उसी तरीके का है बच्चों, derivative of log of sec theta plus tan theta with respect to sec theta at theta is equal to pi by four. मतलब इसका डेरिवेटिव निकालोगे न्यूमरेटर में, इसका डेरिवेटिव निकालोगे डिनोमिनेटर में और पाई बाई फोर पुट करो। चलो करते हैं। सो न्यूमरेटर में किसका निकालेंगे derivative, log of sec plus tan, तो one upon sec theta plus tan theta, बाद में sec theta plus tan theta का फिर से डेरिवेटिव, तो उसमें सेक का हो जाएगा सेक थीटा टेन थीटा और बाद में टेन का हो जाएगा sec square theta, whole divide by whole divide by with respect to कौन है सेक, और सेक का डेरिवेटिव क्या होता है बच्चों, यस सेक का डेरिवेटिव होता है sec theta into tan theta. अभी जरा ऊपर देखो सब लोग, ऊपर बहुत ध्यान से देखना, ऐसे क्वेश्चन आपने बहुत जगह किया होगा। ऊपर देखोगे एक सेक थीटा यहाँ पे एक दो सेक थीटा स्क्वायर है ना, दो सेक थीटा है, तो इसका मतलब ये होता है कि एक सेक थीटा ले लो कॉमन, भाई एक सेक थीटा ले लो कॉमन, तो क्या हो जाएगा, एक सेक थीटा गया बाहर, बराबर ना, तो टेन थीटा प्लस सेक और यहां पे भी सेक प्लस टेन, ये पूरा इससे कैंसिल हो जाएगा, है कि नहीं। उसके बाद ये सेक इससे कैंसिल होगा, सिर्फ क्या बचा वन अपॉन टेन थीटा, जो कि होता है कॉट थीटा, और पाई बाई फोर वो भी आएगा वन, वो भी क्या आएगा वन, वन है क्या, यस, आंसर करेक्ट है क्या, वो भी चेक कर लेते हैं, yes yes, B is the correct answer. अब दो क्वेश्चन और बच्चे बच्चों, question number 24 and question number 25। Yes थोड़ा फास्ट कर रहा हूं बट आपके लिए तो कर रहा हूं क्योंकि ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है मुझे, फटाफट इसको Video Solution देना है सो that कि आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाए अच्छे से। अब आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्या लिखा है 24, if y is equal to tan inverse of x का whole square then x square plus one का whole square d2y by dx square plus two times of x x square plus one dy by dx is equal to what? Four है, टू है, वन है, जीरो है, क्या है? तो इसे सॉल्व करना पड़ेगा। अब ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे ध्यान देना। ये ऑलरेडी अगर आपने ध्यान दिया होगा लास्ट के जो दो एक्सरसाइज है ना, तो हायर ऑर्डर डेरिवेटिव, वहां से क्वेश्चन पूछा गया है, बट आसान है, थोड़ा सा सॉल्व तो करना पड़ेगा। देखो मैं आपको सॉल्व करके दिखाता हूं। So y is equal to tan inverse of x का स्क्वायर दिया है, बराबर मुझे क्या मिला है d two y by d x. चलो निकालो फटाफट, डिफरेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा dy by d x, two times of tan inverse of x, बाद में tan इनवर्स x का derivative one upon one plus x square. अब रूल के हिसाब से ये जो आपका एक्स स्क्वायर प्लस वन है वो होना चाहिए आपके कहां पे बच्चों, यस लेफ्ट साइड में भेज दो। सो मैं एक्स स्क्वायर प्लस वन लिखूं या वन प्लस एक्स स्क्वायर लिखूं, दोनों का मीनिंग सेम होता है, into d y by d x is equal to times of tan inverse of x. अब यहां पे स्क्वायर चाहिए तो स्क्वायरिंग करना पड़ेगा, जल्दी से स्क्वायर कर दो, यस हर जगह स्क्वायर कर दो, हर जगह स्क्वायर कर दो, तो एक्स स्क्वायर प्लस वन का whole square is equal sorry d y by d x का whole square टू का स्क्वायर फोर, और यह हो जाएगा tan इनवर्स x का होल स्क्वायर। और बच्चों tan इनवर्स x का होल स्क्वायर क्या होता है, ऊपर देखो y, तो आपने लिख दिया y। अब डेरिवेटिव निकालो, आंसर आ जाएगा। डेरिवेटिव फटाफट निकाल दो, फर्स्ट एज it is, सही है, डेरिवेटिव ऑफ सेकेंड, तो two times of d y by d x, बाद में इसका निकालेंगे फिर से डेरिवेटिव, तो d two y by d x square plus second as it is, मतलब d y by d x का whole square as it is, बाद में इसका निकालेंगे डेरिवेटिव, तो ये आपका समथिंग का स्क्वायर है तो वो एक्स स्क्वायर का रोल प्ले करेगा, और उसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा two times of x square plus one, बाद में एक्स स्क्वायर प्लस वन का फिर से डेरिवेटिव क्या आएगा two x, okay, is equal to four d y by d x, क्योंकि फोर कांस्टेंट, वाई का derivative d y by d x. बहुत ध्यान से देखोगे ना ऐसे क्वेश्चन में हमेशा बच्चों एक बंदा कैंसिल होता है, इसका नाम है two times of d y by d x हर जगह से। तो यहां पे भी two times of d y by d x है, यहां पर भी dy by d x दो बार है, तो एक बार और ये टू कैंसिल हुआ, और इक्वल टू के बाद टू टू जा फोर, एक dy by d x गया, है कि नहीं। यहां पे क्या बचेगा बोलो, एक्स स्क्वायर प्लस वन का whole square d two y by d x square, देखो मिल रहा है, दिख रहा है सबको, यस। उसके बाद क्या बचा, x square plus one two x, है देखो x square plus one two x, एक d y by d x, d y by d x is equal to, is equal to क्या मिला टू, मतलब इसका आंसर क्या आ रहा है बच्चों टू। देखा आपने, इस तरीके से दिमाग लगाना है क्योंकि आप सीटी कर रहे हो, राइट, कोई मजाक नहीं है, थोड़ा बहुत शॉर्टकट करना पड़ेगा, थोड़ा क्या बहुत ज्यादा, जितना फास्ट कर सकते हो उतना अच्छा है। सो गाइस इसके आंसर क्या मिला टू, तो बी हमारा करेक्ट आंसर है, चेक करें, yes two, so B is the correct answer. So guys अब हम पहुंच चुके हैं हमारे लास्ट क्वेश्चन की तरफ, that is question number 25। और ये क्वेश्चन नंबर 25 लगभग प्रीवियस जैसा ही दिखाई दे रहा है। यहां पे बस क्या दिया है, sine inverse of x, right, और क्वेश्चन लगभग एग्जैक्टली ऐसा ही क्वेश्चन है। सो गाइस इसको भी सॉल्व करो उसी तरीके से, एंड जैसा मैंने वहां पे स्क्वायर किया था वैसे यहां पे भी आपको स्क्वायर करना है, राइट। एंड उसके बाद आपको y की वैल्यू पुट करनी है, एंड y की, क्योंकि y की वैल्यू पुट करने के बाद देखो आंसर क्या आता है, तो इसका आंसर देख लेते हैं, answer one is the correct answer, मतलब टू। लो पिछले वाले में भी वैल्यू टू आई थी बच्चों, और यहां पे भी वैल्यू टू आ रही है, कोई बात नहीं, लगभग सेम ही क्वेश्चन तो आंसर भी सेम ही आएगा, ओके, बट जरूरी नहीं कि एवरी टाइम टू आए, तो क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करता है, बट आपको पता है कि ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करते हैं। सो गाइस मैं यहां पे डिक्लेयर करता हूं कि मैंने पूरा का पूरा Video Solution दे दिया इस डिफरेंशिएशन का। I hope कि सारे के सारे क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझे होंगे। एंड गाइस जो नेक्स्ट टेस्ट होगा आपका नेक्स्ट संडे को होगा, तब तक अच्छे से प्रिपेयर करो एंड इसका Video Solution मिलेंगे next time. Thank you so much and guys फटाफट चैनल को subscribe कर दो, वीडियो को शेयर करो, लाइक करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye.